Hello dear students, welcome to AEC Plus, digital platform of advanced engineering classes. SSC JE exam और आप अगर ये थंबनेल देखकर इस वीडियो के अंदर आए हैं तो मैं मान के चल रहा हूं कि आप SSC JE एग्जाम दे रहे हैं। SSC JE 2023 अभी अभी गया है, SSC JE 2024 आने वाला है, क्योंकि एसएससी जिस स्पीड से काम कर रहा है उन्होंने 29 फरवरी 2024 को एसएससी का फॉर्म निकाल दिया है। आप फॉर्म फिल कर सकते हैं और एक महीने का समय आपको मिलेगा 29 मार्च 2024 तक, और टेंटेटिव मंथ दे दिया है मंथ ऑफ मे टू और जून। मई जून में आपका एग्जाम हो जाएगा पे, पेपर वन। एसएससी के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में आपको सारा नॉलेज दिया। क्या मैंने बताया एसएससी क्या है, SSC JE पोस्ट क्या है, इसमें क्या सैलरी आती है, और मैंने आपके साथ पूरा पेपर पैटर्न डिस्कस किया। इस वीडियो में हम क्या करेंगे, इस वीडियो में हम अपना रोड मैप बनाने वाले हैं। क्या पूरा रोड मैप, आज से लेके छह महीने तक हम जो कुछ भी करेंगे हम सब साथ मिलकर करेंगे। क्या मैं आपके साथ आज से जुड़ रहा हूं और छह महीने तक हम साथ रहेंगे। और ये दो 2024 का पेपर, SSC JE 2024 का पेपर, माइंड करिए मैं आपको बोल रहा हूं हम साथ क्लियर करने वाले हैं। आप हताश नहीं होइएगा। मैं उन बच्चों के लिए कह रहा हूं जो जो बच्चे 2023 का एग्जाम दिए और उनका पेपर नहीं निकला, किसी का प्री नहीं हुआ या फिर किसी का प्री तो निकला लेकिन मेंस में अच्छे मार्क्स नहीं आए, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए। हमने आपके लिए मेहनत कर ली है, एईसी की टीम आपके साथ खड़ी हुई है, आपको बस निरंतरता बनाए रखनी है। देखिए क्या करेंगे हम, सब्जेक्ट वाइज क्या Weightage है मैं ये तो आपके साथ बताऊंगा, और Preparation Strategy क्या है, हमें कैसे लेके चलना है, कैसे सारे सब्जेक्ट साथ में लेके चलना है, कैसे हमारी प्रिपरेशन अच्छे से अच्छी हो पाए, ऐसा काम हमें करना है। देखिए क्या है एसएससी, मैंने लास्ट लास्ट लेक्चर में भी आपको बताया था कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है, ये प्रेस्टिजियस सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब मतलब पेपर, और इसमें क्या है, पेपर वन और पेपर टू दो प्रकार के पेपर होते हैं, मतलब SSC JE प्री और SSC JE मेंस। इसको हम पेपर वन और पेपर टू भी बोल सकते हैं। ठीक है, ये आप सभी जानते हैं और नहीं जानते तो लास्ट वीडियो में जाइएगा, मैंने बहुत अच्छे समझाया आपको। ये ग्रुप बी की जॉब है, ग्रुप बी की जॉब है, सेकंड क्लास जॉब है। ओके चलिए इसके बाद क्या है सर, देखिए कि इसमें पेपर का पैटर्न क्या है। सर इसमें पेपर वन मतलब पेपर वन बोले तो SSC JE pre, SSC JE pre का एग्जाम होगा, उसमें आपको एक पेपर मिलेगा, एक पेपर के तीन पोर्शन होते हैं। तीन पोर्शन बोले तो क्या sir, general intelligence and reasoning का एक पोर्शन, दूसरा पोर्शन जनरल अवेयरनेस का पोर्शन, तीसरा पोर्शन जनरल इंजीनियरिंग का पोर्शन। समझ में आई बात? ठीक है sir. General intelligence and reasoning में क्या 50 क्वेश्चन आएंगे, हर एक क्वेश्चन एक मार्क का रहेगा, one question one mark each. Okay ठीक है, 50 सवाल 50 नंबर, 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स। ओके फिर आएगा जनरल अवेयरनेस, 50 सवाल इसमें भी आएंगे और 50 नंबर इसमें भी मिलेगा। ठीक है सर। उसके बाद आता है जनरल इंजीनियरिंग। जनरल इंजीनियरिंग बोले तो civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering. मैंने बताया था लास्ट वीडियो में कि तीन ब्रांच ही अवेलेबल हैं, इसमें आपने या डिप्लोमा किया हो या फिर बी बीटेक किया हो तो आप ये एग्जाम दे सकते हो। तो जनरल इंजीनियरिंग इसलिए लिख दिया क्योंकि सिविल वाले सिविल समझ लें, मैकेनिकल वाले मैकेनिकल समझ लें और इलेक्ट्रिकल वाले इलेक्ट्रिकल समझ लें। ठीक है चलिए ये आता है आपके 100 क्वेश्चन आएंगे और 100 नंबर का 100 नंबर का ये पोर्शन रहेगा। तो टोटल 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स। कितना? 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स, 200 मार्क्स मार्क्स का ये पेपर रहेगा। मेन इंपॉर्टेंट चीज क्या है इस पोर्शन में, सोल क्या है, इस स्लाइड का सोल है सर ये 25%, ओ my god, wait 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 wait, ये 25% negative marking, 25% negative marking, clear, done. तो 25% नेगेटिव मार्किंग बोले तो sir one fourth, one fourth negative है। वन फोर्थ क्या है सर, नेगेटिव मार्किंग है। मतलब आपने एक दो तीन चार, मतलब आपने चार सवाल जब गलत किए, चार सवाल जब गलत किए तो आपका एक नंबर कट जाएगा। बात समझ में आती है क्यों? एक सवाल में पॉइंट टू फाइव मार्क्स कटेगा, दो में पॉइंट फाइव, तीन में पॉइंट, पॉइंट सेवन फाइव और चार में एक नंबर कट गया। ये नेगेटिव मार्किंग का मतलब हो गया, ठीक है। इतनी बात समझ में आती है, ये बात हम पहले भी समझ चुके हैं। चलिए फिर आता है, जैसे ही हमने एक पड़ाव पूरा किया, क्या पेपर दे के आए, चार दिन बाद या तीन, तीन दिन बाद आपके पास आंसर किया जाएगी, आप मिला लोगे और फिर क्या होगा, लगभग 15 से 20 दिन बाद रिजल्ट आ जाएगा पेपर वन का। और पेपर, सॉरी, पेपर वन जब आपने दिया उसके एक महीने बाद, लगभग एक महीने बाद पेपर टू होना है, तो आपको पता चल जाएगा कि आप पेपर टू में अपीयर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। फिर आता है पेपर टू। पेपर टू क्या है sir? Paper two SSC JE 2023 के पहले, पिछले साल के पहले डिस्क्रिप्टिव पैटर्न में होता था, मतलब क्या कन्वेंशनल क्वेश्चन आपके लिए लिखने होते थे। लेकिन SSC JE आप पर मेहरबान, अब जब वही मेहरबान तो आप जानिए आपको कितना फायदा हुआ। 2023 में उन्होंने क्या किया कि जो पेपर टू है, मतलब SSC JE मेंस का पेपर है, वो ऑब्जेक्टिव पैटर्न में होगा। ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव पैटर्न से क्या हुआ सर, अब आप 100 सवाल आएंगे, कितना, सॉरी 300 सवाल, सॉरी 100 क्वेश्चन और 300 मार्क्स, ओके। इसका मतलब क्या हुआ सर, एक क्वेश्चन का 3 मार्क्स पक्का, ओके, ठीक है सर। अब क्या सर, ये मतलब पैटर्न चेंज किया, लेकिन हमें मेंस देना है, तो उन्होंने क्या किया, इसका लेवल थोड़ा बढ़ाया। लेवल बढ़ाने में क्या किया, इस स्लाइड का सोल क्या है सर, इस स्लाइड का सोल है कि उन्होंने नेगेटिव मार्किंग कितनी कर दी सर, नेगेटिव मार्किंग उन्होंने कर दी 1/3। क्लियर है बात? 1/3 नेगेटिव मार्किंग मतलब 0.33 मार्क्स, 0.33 मार्क्स कट जाएंगे। अब 0.33 मार्क्स कट जाएंगे एक सवाल गलत होने पे। अब क्या हुआ सर, जब आपने एक सवाल, दो सवाल, तीन सवाल ऐसा गलत कर दिए, तीन सवाल गलत कर दिए, तो टोटल ओवरऑल आपका एक नंबर कट जाएगा। ये होता है 1/3 नेगेटिव मार्क, मार्क का मतलब। तो ये टफ किया ना, थोड़ा लेवल बढ़ाया। अब ये जब लेवल बढ़ाया है तो हमने अंदाजा लगाया था कि SSC JE 2023 में जो मेंस का एग्जाम होगा वो अच्छा लेवल आएगा, न्यूमेरिकल्स ज्यादा आएंगे, और क्या सर ईएससी का हमने पढ़ाई की, गेट के कुछ कुछ क्वेश्चंस लगाए कि लेवल तो बढ़ेगा। लेकिन जब पहली बार कोई चीज होती है, किसी भी चीज में बदलाव पहली बार होता है, तो ऐसा हमने देख, देखा है कि जो पैटर्न जब चेंज होता है और बदलाव आता है तो चीजें इजी पूछते हैं। क्यों? क्योंकि पेपर बनाने वाले के लिए वो चीज नहीं है, पेपर देने वाले के लिए चीज नहीं है, और पढ़ाने वाले के लिए भी चीज नहीं है। तो क्या नई चीज जो है वो ईजी पूछी जाती है। इसलिए 2023।
का जो मेंस का पेपर था वो 2023 23 के प्री के पेपर से थोड़ा इजी या हल्का ही आ गया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि 2024 का पेपर इजी आए। क्यों? जैसे जैसे पेपर नंबर ऑफ पेपर्स ऐसे होते जाएंगे तो क्या होगा सर, इसका लेवल बढ़ता ही जाएगा। तो हमें अपनी प्रिपरेशन उतने अच्छे से करनी है। कैसे करनी है आप मेरे पर छोड़ दीजिए, मैं पूरा रोड मैप बना के आया हूं, सब कुछ आपको बता के जाऊंगा। चलिए ये समझ में आया, पेपर वन आपने दिया, 200 क्वेश्चन आपने किए, 200 मार्क्स के किए, फिर वहां से आप पास हुए, वहां से आप एक पड़ाव पार किया, पेपर टू में आए, आपने 100 सवाल का एक ही पेपर देना है, 300 नंबर का पेपर है और 3 नंबर का एक सवाल, मतलब 300 नंबर का पेपर। और ये जब आप क्लियर करोगे तो आप सेलेक्ट हो गए हो। इसके बाद आपको डीवी कराना है, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और मेडिकल कराना है और आप सेलेक्ट हो गए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे क्या होगा, आपकी प्रेफरेंस भरने का आएगा, वो भी मैं बताऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना, वो भी मैं बताऊंगा कि कैसे प्रेफरेंस भरी, भरी जाती है। जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का एक वीडियो मैं ले आऊंगा, आपका काम हम लोग कर लेंगे। आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करनी है सर, सिर्फ पढ़ाई करनी है। समझ में आती है बात? ठीक है, क्योंकि क्योंकि मैं बताता हूं कि, कितना इंपॉर्टेंट है एग्जाम, तो यहां से आप समझ में आती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिलेबस क्या है सर? सिलेबस मैंने डिस्कस किया था, Civil Engineering का सिलेबस डिस्कस किया था मैंने, और मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल का भी किया था, ठीक है। आज मैं Civil Engineering को फोकस करके आपसे बात करूंगा। क्या पिछले पिछले वीडियो में मैंने सिर्फ आपको नाम बताए थे, आपको बस एक ब्रीफ ब्रीफ नहीं, मतलब मैंने आपको ऊपर ऊपर बता दिया था ये सब्जेक्ट्स हैं, इनको आपको पढ़ना है। अब मैं बताऊंगा वो सब्जेक्ट्स कितना इंपॉर्टेंट रखते हैं, कैसे पढ़ना है और कब तक कंप्लीट कर लेना है। बात समझ में आती है? चलिए देखिए, पार्ट ए में Civil Engineering रहेगा, पार्ट बी इलेक्ट्रिकल वालों के लिए electrical, part C mechanical engineering. मतलब इसमें पार्ट इसलिए लिख दिए हैं जनरल इंजीनियरिंग में जिसका जैसी ब्रांच वैसा उसका पेपर, बाकी तो जनरल इंटेलिजेंस और ये मतलब रीजनिंग और अवेयरनेस है ही, ठीक है, ये तो अपन डिस्कस कर चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आता है मेन, आज हमारी स्लाइड, मतलब आज क्यों आए हैं हम, आज हम क्यों फिर से आए हैं। देखिए सबसे पहला काम क्या, पेन पेपर उठा लीजिए, इतना लिखने में तो अभी टाइम लगेगा ना, अभी तो टाइम, लेकिन लिखना जरूर है अपनी कॉपी में। सबसे पहले मैं हट रहा हूं, आप स्क्रीनशॉट लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ओके। चलिए ये मैंने मेहनत की है, आपके लिए मेहनत की है, मैंने पूरी रीजनिंग एक जगह लाके रख दी। ये देखिए पूरी रीजनिंग और उनका क्या क्वेश्चन का वेटेज, एक एवरेज वेटेज निकाला अभी तक के exam pattern को स्टडी करके कैसा आता है। हमने SSC je के प्रीवियस ईयर पैटर्न को एनालाइज किया और क्या वेटेज निकाल लिया, इतना इतना इस टॉपिक से ये आता है, ठीक है। चलिए आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, आपकी रीजनिंग की एक अलग कॉपी होनी चाहिए और रीजनिंग की कॉपी के पहले पेज से ही आपको सबसे पहले अपने हाथ से लिखना है सर। बहुत समय है अपने पास, छह महीने का समय है, अपने हाथ से लिखना है। ये सिलेबस पूरा आप लिख लेना, मैंने इसलिए स्क्रीनशॉट दिलाया है। आपने लिख लिया, आपने वेटेज लिख लिया, चलो वेटेज तो छोड़ो, ये सब छोड़ो, ये सब है ना, मतलब ये स्टेट्स अलग चीज है, ठीक है, अपने को पढ़ाई से मतलब है। ये कितने टॉपिक है काउंट करो, नौ नौ टॉपिक इधर है, नौ टॉपिक इधर है, मतलब टोटल कितने टॉपिक सर, टोटल हमारे पास 18 टॉपिक्स हैं। कितने टोटल 18 टॉपिक्स हो गए रीजनिंग के, ठीक है सर।
रीजनिंग के 18 टॉपिक्स आने हैं हमारे लिए। कितने नंबर का आना है सर? ये पेपर वन की बात चल रही है सर, अभी पेपर वन की, क्योंकि पेपर टू में तो सिर्फ टेक्निकल आना है, टेक्निकल को मैं अलग से डिस्कस करूंगा। ये है रीजनिंग। अब जब ये आना कितने कितने क्वेश्चन है सर? 50 क्वेश्चन आना है और मार्क्स कितना है सर? 50 मार्क्स है। ओके, ये तो आपने हमें पहले ही बता दिया है, ठीक है सर, ये 50 क्वेश्चन 50 मार्क आना है। रीजनिंग, एक बात बताइए, आप अगर इंजीनियर इंजीनियर्स हैं तो आप एक बात बताइए, रीजनिंग तो सभी की अच्छी होगी ना। हम मैथ्स बैकग्राउंड से आ रहे हैं, मैथ्स पढ़ा हुआ है ना हमने, हमने इलेवेंथ में मैथ्स लिया, ट्वेल्थ में मैथ्स पढ़ा, हमारा बैकग्राउंड मैथ्स का है, हम पीसीएम बैकग्राउंड से आते हैं, तो हमारी एप्टीट्यूड और रीजनिंग अच्छा होता है, ये मैं मान के चल रहा हूं। नहीं भी है भाई तो बुरा मत मानो, मैं सब कुछ करा दूंगा, सब कुछ करा दूंगा, छोड़ दो, छोड़ दो। देखो क्या करना है, क्या करना है, reasoning over the night, overnight मतलब आपकी डेवलप नहीं होती। रीजनिंग एक प्रोसेस है, आपकी अपब्रिंगिंग कैसी हुई है, आपके माइंड की सोचने की क्षमता कैसे अपब्रिंग की गई है, उस पर डिपेंड करती है। तो ये एकदम ओवरनाइट नहीं आएगी, एप्टीट्यूड और रीजनिंग कभी ओवरनाइट नहीं आता। इसलिए जब हम हम बात करते हैं गेट एग्जाम की, क्यों वो एक एप्टीट्यूड टेस्ट है, तो उसमें क्या है, आपको day by day day by day grow करना पड़ता है, क्योंकि एप्टीट्यूड ग्रो करता है, रट के नहीं कर सकते आप गेट का पेपर। ऐसे ही रीजनिंग में है, रीजनिंग और एप्टीट्यूड एक ऐसी चीज है, आपको ग्रो करना पड़ेगा। तो आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, आपके पास सर छह महीना है, क्या देखिए आपके पास टाइम है सिक्स मंथ्स। ओके सर, हमारे पास छह महीने हैं, ठीक है। छह महीने में कोई मुझसे कहे कि क्या आप SSC JE का पेपर निकाल सकते हो, तो मतलब छह महीने में निकल सकता है क्या, तो मैं बोलूंगा कि हाँ सर, छह महीने में hundred percent, hundred percent SSC JE का एग्जाम निकल सकता है। ये आप बिलीव, अपने अंदर एक बिलीव बना लीजिए, हाँ बिलीव रखो, निकल सकता है। छह महीने का समय है। मैं क्या कहता हूं कि आप क्या करिए, इस छह महीने को, इस छह महीने को दो पार्ट में डिवाइड करिए। कैसे, एक होता है आपका 4.5 मंथ्स ऑन एन एवरेज और एक होता है 1.5 months on an average. Okay okay, ये अपनी सहूलियत के हिसाब से घट बढ़ सकता है, अपनी एफिशिएंसी के हिसाब से मैं बता दूंगा किसकी एफिशिएंसी कैसी होगी, मैं ये भी बता दूंगा, आप बस देखते रहिए, ठीक है। इसमें क्या है सर, इसमें क्या है, आपको मतलब ऐसे बच्चे जो पहली बार इस एग्जाम को देने जा रहे हैं या सिर्फ एक बार दिया है, 2023 में दिया आपने, और ऐसे बच्चे भी हैं, ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जो दो चार बार एग्जाम दे चुके हैं या बहुत पहले से एग्जाम दे चुके हैं। तो तीन कैटेगरी मैंने क्लासिफाई की। कैसे, एक जो न्यूबीज है, न्यूबीज बोले तो अभी अभी आए हैं, हमें पहली बार एग्जाम देना है सर, हमें तो जीरो से हीरो बनना है। कुछ ऐसे हैं कि कहीं से कंटेंट तो पढ़ रखा है लेकिन सही रास्ता नहीं पता, सही रास्ता नहीं पता कि सर जाना कहाँ है हमें, लेकिन कुछ कुछ तो आता है, ठीक है। तीसरे वो जो प्रो हो चुके हैं कि कुछ मार्क्स से जिनका SSC JE 2023 रह गया प्री, या कुछ कमी से उनका मेंस रह जाता है। तो आपको क्या करना है, ऐसे तीन कैटेगरी मैंने बता दी, लेकिन तीनों कैटेगरी वालों के लिए मैं एक चीज बोलूंगा कि आपका कंटेंट सॉलिड होना चाहिए, क्योंकि टेक्निकल सब्जेक्ट एक ऐसी चीज है, आप कुछ समय के लिए भी छोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, वो मतलब गुम हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपका कंटेंट सॉलिड रखना है। अब जो कह रहे हैं कि मैं कुछ मार्क्स से रह गया सर, मैं तो प्रो हूं, तो वो ये नहीं कर सकते कि साढ़े चार महीने सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सवाल लगाते रहे या मॉक लगाते रहे। नहीं, मॉक लगाने का एक रूल होता है, एक पैटर्न होता है, मॉक भी एक समय पर लगाया जाता है सर। नहीं, अगर आप ऐसे करोगे ना तो आपका जो आपका जो कॉन्सिक्वेंस माइंड में जो है ना चीजें, आपने जो कंटेंट बनाया था, इतनी मेहनत की थी, वो खत्म हो जाएगी। आपको अपना कंटेंट और स्ट्रॉन्ग करना है। आपके पास लास्ट का डेढ़ दो महीने रहेंगे, उसमें क्या करोगे आप, उसमें आप मॉक लगाओगे और रिवीजन करोगे। अभी से आप ऐसे नहीं, हाँ प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस किस चीज की करनी है वो भी मैं बताता हूं। देखो साढ़े चार महीने का पहला जो समय रहेगा तो उसमें आपको क्या करना है, आपके सब्जेक्ट्स का कंटेंट, जो आपका कंटेंट है सब्जेक्ट्स को रहेंगे, जो रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट है, किस चीज के, रीजनिंग का और उसके बाद आपका जनरल अवेयरनेस के, और मैं बता रहा हूं कौन कौन सब्जेक्ट, रीजनिंग का भी बताया ना मैंने, ऐसे आगे बताऊंगा, रीजनिंग का, जनरल अवेयरनेस का और टेक्निकल का, ये सब्जेक्ट्स आपको कंप्लीट करने हैं। और मैं आपसे मांगता हूं, ये आपसे प्रॉमिस चाहिए कि आप किसी भी पीडीएफ से नहीं पढ़ेंगे, अपने हैंड रिटन नोट्स होने चाहिए, हाथ से लिखा हुआ जो भी चीज होगी आपके माइंड से डायरेक्ट कनेक्ट करेगी, ट्रस्ट करिए आप कभी नहीं भूलोगे और वो चीज आपकी पक्की हो गई। किसी और के लिखे पे क्यों भरोसा करना, आपको लिख लिख के अपने नोट्स बनाने ये समय है आपके पास। अब आपको डिस्ट्रीब्यूट करना, मैं तो डिस्ट्रीब्यूट करके ही बता दूंगा, लेकिन आपको अपनी सहूलियत के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट करना है कि इतने टाइम में हमें पढ़ लेना है। समझ में आती है बात? ठीक है सर, इतनी बात समझ आती है। अब मैं बात कर रहा था एक्चुअली रीजनिंग की, साथ साथ ऐड करते जाएंगे। रीजनिंग पहले मैं लिखता हूं इधर रीजनिंग, ओके ओके आइए इधर, ठीक है सर, मैंने लिखा रीजनिंग। सर रीजनिंग इतनी इंपॉर्टेंट है क्यों? क्योंकि इतना तो हम जानते हैं कि जो इंजीनियर हो जाता है उसका जीके जीएस का पोर्शन तो डब्बा गोल हो गया। सर 100 नंबर का टेक्निकल आएगा, हम पढ़ के संभाल लेंगे सर, लेकिन जीके जीएस में सर हम पूरा नंबर अटेम्प्ट ही नहीं कर पाते, और सर कोई नहीं कर सकता, मैं खुद बता रहा हूं ये आपको, फ्रेंकली फ्रेंकली बात करूंगा, आपको वो मतलब धोखे में रखनी नहीं है मुझे, आपका सिलेक्शन कराना है। तो रीजनिंग एक ऐसी चीज है, रीजनिंग एक ऐसी चीज है जो आपको फुल मार्क्स देगी। क्या देगी सर? 50 में से 50 मार्क्स भी दे सकती है अगर आपने डेवलप कर ली तो। आपको क्या करना है सर? आपको कुछ नहीं करना, ये साढ़े चार महीने में पर डे, क्या sir, per day, per day one hour, one hour क्या करनी है सर? रीजनिंग को देना है, वन आवर रीजनिंग को देना है। जैसे for example, for example Monday first day आपका था मंडे, ओके, मंडे का वन आवर आपने किस टॉपिक के लिए दिया? फॉर एग्जांपल एनालॉजी के लिए दिया। कैसे दोगे आप एनालॉजी? ठीक है, एनालॉजी के लिए आपने दिया। तो जब आपने एनालॉजी के लिए मंडे को, मंडे का एक घंटा दिया तो आप क्या करोगे, कहीं पर भी आप यूट्यूब पर देखोगे ढेरों कंटेंट है, हमारा चैनल पे भी रीजनिंग के कंटेंट आपके लिए मिल जाएंगे, ढेरों कंटेंट है जहां आपको अच्छा लगे। मैराथन वीडियो देख लो एनालॉजी का, देख लिया आपने, एनालॉजी का आपने देख लिया, ठीक है सर। इसके बाद क्या किया आपने, इसको एक दिन प्रिपेयर किया, दूसरे दिन क्या किया, एक घंटे में कर लेना है लेकिन 1.5, क्योंकि इधर रॉकेट साइंस नहीं है कुछ, आपको सीख जाना है, ठीक है। दूसरे दिन का जो वन आवर रहेगा उसमें जैसे ट्यूसडे आया, ओके, इसमें आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, इसका सिर्फ इसका प्रैक्टिस करना है, ओके आपने प्रैक्टिस करना है। कैसे करोगे, प्रैक्टिस कहां से करना है, भाई दुनिया भर की चीजें आएंगी, दुनिया भर की चीजें मार्केट में चलेंगी। मैं आपको बस मतलब क्रिस्टल क्लियर एक चीज बताता हूं प्रैक्टिस कैसे करनी है। सर प्रैक्टिस के लिए, प्रैक्टिस के लिए आपको SSC JE का पीवाईक्यू, पीवाईक्यू उठाना है। कोई भी, कोई भी ऑथर का ले लो आप, कोई भी ऑथर का ले लो, फर्क नहीं पड़ता। SSC JE का आपने लिया पीवाईक्यू, सारी ब्रांचेस का, कौन कौन सी ब्रांच है मैंने शुरू में बताया था, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, एक ब्रांच का नहीं सॉल्व करना, सारी ब्रांच का इस इस टॉपिक का, इस टॉपिक का जो भी है, जो भी आपका आएगा, मतलब पीवाईक्यू आपको कर लेना है। क्लियर? पहला काम यही करना है। दूसरा काम क्या करना है सर, एसएससी सीजीएल, SSC सीजीएल का आपको इस टॉपिक का सारा प्रैक्टिस क्वेश्चन लगा लेना है, सिर्फ पीवाईक्यू, सिर्फ पीवाईक्यू। दुनिया भर की किताबें नहीं लगाना, मैं आपको फिर बता रहा हूं, इतना टाइम नहीं है आपके पास, आपको टेक्निकल पे ज्यादा समय देना है। मैं अभी फिर से बोल रहा हूं, इस पर आपको जितना बोल रहा हूं उतना करना है, आप करके देखिए आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। ये दोनों चीजें आपको करनी है। और आपको मतलब ऐसा नहीं है कि चलो कभी कभी क्या होगा, ये छोटा टॉपिक होगा, कोई बड़ा टॉपिक आएगा तो दो दिन लग जाएंगे, लग जाएंगे ना। कभी छोटा टॉपिक लगेगा तो उसमें कम समय लगेगा, आपका बैलेंस होता जाएगा, बैलेंस होता जाएगा, घबराइएगा मत। तो देखिए अठारह टॉपिक है, अठारह दिन आपने पढ़ा, अठारह दिन आपने क्या की प्रैक्टिस कर ली, thirty six days, thirty six days बोले तो एक महीना छह दिन, लेकिन आपके पास साढ़े चार महीना है। और मैं तो कह रहा हूं तीन महीने कर लो ना, तीन महीने एक घंटे पढ़ के देख लो, तीन महीने आपने ये कर लिया, खेल हो गया, खेल हो गया, आप खेल जाओगे रीजनिंग से, ट्रस्ट मानिए खेल जाओगे। लास्ट में जब आप मॉक लगाओगे ना तो आप याद करो कि हाँ सर बहुत सही बोला था। एक मिनट रुकिए इसी को, ठीक है, चलिए देखिए ये तो हो गया आपका रीजनिंग में क्या करना है, समझ में आती है बात सर? रीजनिंग में हमें 50 में से 50 नंबर चाहिए, एक नंबर नहीं कटना चाहिए, एक भी नंबर नहीं कटना चाहिए। अगर मैं बोलूं आपके लिए लालची ना होते हुए तो 45 प्लस तो मुझे 100% चाहिए, जिसका 40 से कम नंबर होगा उसका सिलेक्शन नहीं होगा, मैं लिख के दे रहा हूं, नहीं होगा भाई, नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जीके जीएस में नंबर नहीं आता है सर, नहीं आता, कितने ही आप पढ़ लो इधर से आपको, लेकिन 45 प्लस नंबर आपको चाहिए। बात समझ में आती है? चलिए एक मैंने रीजनिंग की बात खत्म की। देखो देखो ये है आपके पास रीजनिंग का पूरा सिलेबस। आपको क्या करना है, हर एक टॉपिक डालो, यूट्यूब पर डालो, हर दिन डालो और उसको हाथ से लिखना है सर, अपने नोट्स खुद बनाने हैं। मैं फिर से कह रहा हूं, हर एक टॉपिक का नोट्स होना चाहिए और रफ रफ मत करो, रफ मत करो। इसका जब काम करोगे ना, जो रफ काम भी करोगे इसका प्रैक्टिस करने का, वो भी एक उसके उस टॉपिक के पीछे करो। मतलब आपने हेडिंग डाली, फॉर एग्जाम्पल आपने काउंटिंग फिगर डाला, अब इसमें तो सर मैंने एग्जाम्पल भी मतलब महानुभाव वाला लिया, काउंटिंग फिगर में क्या नोट्स बनाओगे, क्या कुछ भी नोट्स बनाओ, इसमें तो गिनना है ना, तो ये तो सर एक दिन में ही प्रैक्टिस हो गई, एक दिन में पढ़ाई हो गई, लो खत्म हो गया। फॉर एग्जांपल आपने ये नंबर सीरीज, बहुत इंपॉर्टेंट नंबर सीरीज आपने देखा, तो नंबर सीरीज के क्या करोगे, आपने एक बार ट्रिक देख ली, एक वीडियो देख लिया, कोई भी वीडियो देख लो, देख लिया, उसका जब प्रैक्टिस करोगे तो उसी वीडियो में जो आपने नोट्स बनाए थोड़े बहुत, उसके पीछे प्रैक्टिस कर लो, उसके बाद दूसरा टॉपिक शुरू कर दो। समझ में आती है बात? ऐसे ही ऐसे आपको इधर तक आना है, कहां तक, अठारहवें नंबर तक आना है। क्लियर है बात? ओके चलिए क्लियर है, आगे बढ़ता हूं, इस स्लाइड पे फिर आऊंगा मैं, रुको। अब आती है बात क्या, जीके जीएस वाले पोर्शन की। कौन सा सर, कौन सा पोर्शन है सर? जीके जीएस वाला पोर्शन है। ओके चलिए देखो, जी के जीएस वाला पोर्शन है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन इंपॉर्टेंट है, लेकिन सर इसमें से नंबर लाना बहुत मतलब टेढ़ी खीर है। आपको क्या करना है सर, इधर हम इंजीनियरिंग वाला दिमाग लगाएंगे, हम इंजीनियर हैं सर, भेड़ चाल भेड़ चाल चलनी नहीं है। हिस्ट्री का ये पूरा सिलेबस है। सबसे पहले मैं साइड हो रहा हूं, आप मतलब वो कर लो, स्क्रीनशॉट लो, स्क्रीनशॉट लिया, ओके ले लिया होगा, चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया। इसको आपको क्या करना है, एक सेपरेट कॉपी बनाना। भाई पैसा पैसा नहीं बचाना है इधर, टाइम एक समय पर, मतलब एक जब पॉइंट ऑफ टाइम आता है ना अपने जीवन का, उस समय जो सबसे अमूल्य चीज होती है वो समय है, ना कि पैसा। पैसा मत बचाना भाई, अलग से कॉपी बनाना, अच्छी कॉपी बनाना, ठीक है। आप इसको तो लिख ही लो, ये तो लिख लिया आपने। अब आप अपना इंटरेस्ट ढूंढो, आप अपना इंटरेस्ट ढूंढो, और मैं गारंटी देता हूं, हम इंजीनियर से, हमारा जैसे इंटरेस्ट है फॉर एग्जांपल ज्योग्राफी में, अब इसमें अच्छा आएगा, हिस्ट्री थोड़ी बोरिंग लगेगी ना, लेकिन फिर भी क्या करना है आपको, क्या करना है, इसका कोई मैराथन वीडियो देख लो, छह सात आठ घंटे के कितने वीडियो पड़े होंगे सर, यूट्यूब पर हजारों वीडियो है। आपको क्या करना है, एक बार वीडियो देख लो, आपके पास साढ़े चार महीने का समय है, सिर्फ और सिर्फ कितना पढ़ना है, कितना पढ़ना है, ये, ये और बता देता हूं मैं, इधर लिखता हूं, रुको एक मिनट, रुको रुको, ये और लो, क्या यहां आता है जीके एंड जीएस वाला पोर्शन, ये कितना पढ़ना है sir, one hour per day, इससे ज्यादा पढ़ मत लेना, मैं बता रहा हूं, बिल्कुल नहीं, पागल नहीं होना है अपने अपने को टेक्निकल बहुत वास्ट कवर करना है अभी, एक घंटा से ज्यादा नहीं पढ़ना, ट्रस्ट करो। अगर भाई पहली बात तो क्या, ये जो जो जर्नी है ना हमारी, आज से लेके, आज के दिन से लेके जो जाने वाली है पेपर के दिन तक, वो क्या है, मैराथन है, स्प्रिंट नहीं है सर। स्प्रिंट दौड़ना है तो सिलेक्शन नहीं होगा, मैं बिल्कुल कहीं भी लिखवा लो आप, नहीं होगा आपका सिलेक्शन अगर आप मैराथन नहीं दौड़ोगे तो। आपको आज जीरो से दौड़ना पड़ेगा और कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी पड़ेगी। वो बोलते हैं ना कि कछुआ जीता है, और आजकल थ्योरी चलने लगी नहीं खरगोश ही जीता, अरे ये सब मूर्ख बनाते हैं, कछुआ ही जीतेगा। आपको स्मार्ट पढ़ना है और लगातार पढ़ते जाना है, लगातार पढ़ते जाना है। समझ में आती है बात? चलिए आगे बढ़ता हूं। तो एक घंटा का पढ़ना है, आप एक घंटे क्या पढ़ना है, देखिए सबसे पहले क्या पढ़ना है सर, सबसे पहले वो टॉपिक्स आप इनमें से, ये तो एक हिस्ट्री का हो गया, ज्योग्राफी का हो गया, पॉलिटी का हो गया, एक मिनट, ये आपका इकोनॉमी का हो गया, ये बायोलॉजी का सिलेबस हो गया, ये फिजिक्स का हो गया, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया, ठीक है। ये आपका केमिस्ट्री, ये स्टैटिक जीके, क्लियर है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये है आपका करंट अफेयर, ले लिया। चलिए सबसे पहली बात, आपने फिजिक्स तो बचपन से पढ़ते आए, फिजिक्स आई ना पढ़ते, इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा, फिर इंजीनियरिंग फिजिक्स भी पढ़ी, पढ़ी ना, हाँ सर पढ़ते हैं, रुको। तो ये पोर्शन सबसे पहले आप पढ़िए। सबसे पहले आपने फिजिक्स निपटा ली, एक पोर्शन कंप्लीट। कितने पोर्शन है सर? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ पोर्शन है, हमें नौ पोर्शन पढ़ने हैं। सर हमने फिजिक्स सबसे पहले पढ़ ली, क्यों क्यों? क्योंकि सर हमें पता है कि फिजिक्स हमसे बनती है, इतना सा पोर्शन है, देखो निपट गई। आपको क्या करना है, नोट्स बनाने हैं। नोट्स कैसे पढ़ोगे? फिर टॉपिक डाला, मैंने क्या किया है, मेहनत करके आपको टॉपिक एक जगह दे दिए, ये अपनी कॉपी में फिजिक्स की नोट्स में लिख लिया, लिख लिया। फिर आपने टॉपिक डाला, कहीं भी देखो यूट्यूब पे, कहीं भी, हमारे ऐप पर भी आप देख सकते हो, AEC plus app पर हमने सारा। अब ऐप पर जाने का क्या फायदा है सर? ऐप पर जाने का ये फायदा है कि कंटेंट एक जगह मिल जाएगा, जिससे पढ़ पहले भी पढ़ चुके हो ना, तो उसका नोट्स फिर से पढ़ो टॉपिक वाइज, एक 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 दिन का बना लो, एक घंटे ही पढ़ना है, ठीक है। आपने सबसे पहले फिजिक्स पढ़ लिया, देखो उसके बाद सर क्या होता है, उसके बाद स्टैटिक जीके का पोर्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सवाल बनता ही बनता है। आपको क्या करना है, एक एक टॉपिक उठाना है, एक एक दिन प्रिपेयर करते जाना है, ठीक है। स्टैटिक जीके बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, इंपॉर्टेंस रखता है, ठीक है। और ये चीज क्या आपको मजा आएगी, जानने में मजा आएगी, तो आपको भी समझ में आएगा कि यार अच्छा कुछ अच्छा ही जानते जाओगे ना। तो ये खत्म हो गया, चलिए ये खत्म हो गया। केमिस्ट्री में जो भी आपको अच्छा लगे फिर केमिस्ट्री उठा लीजिए, आई बात समझ। तो साइंस हमें ज्यादा समझ में आ रही है, ये तो बात समझ में आती है ना, हाँ सर आती है। फिजिक्स, स्टैटिक जीके, केमिस्ट्री खत्म। चलिए एक मिनट रुकिए, अब आते हैं हम बायोलॉजी में। भाई ये सब पढ़ना तो किसी को अच्छा नहीं लगता, सेल वेल, ये प्लांट सेल, सर ये दिक्कत आती है, पढ़ना है, मना नहीं कर रहा हूं मैं, लेकिन पहले क्या पढ़ लेना है, पहले सर हमें क्या पढ़ लेना है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये देखो, ये वाला पोर्शन है, virus, bacteria and disease, vitamin, minerals and fruits and source chain, ये सब जो आप पढ़ोगे, ये दो, ये दो लास्ट के टॉपिक है, इतना इंपॉर्टेंट है, एक एक सवाल आ जाता है, एक एक सवाल इससे आ जाता है। तो सबसे पहले क्या करना है, वायरस का एक वीडियो देख लो, वायरस के आपने नोट्स बना लो, दो पेज में आ जाएगा सर। ऐसे बैक्टीरिया डिजीज इसका कर लिया, दो पेज में आप बना लेंगे, समझ में आती है बात, ठीक है, आपने बना लिया, नोट्स बना लिया, तो आपका कितना पोर्शन पक्का हो गया सर, आपका जो टफ पोर्शन है उसमें से एक कहां गया, अरे रुको, एक दो तीन, और इसका छोटा सा पोर्शन आपने पक्का कर लिया, ठीक है। अब आते हैं हम पॉलिटी पर। पॉलिटी, एक मिनट रुको, पॉलिटी कहां गया, ये है पॉलिटी। ये क्या है, ये भी स्टैटिक जैसी चीजें हैं, इसमें ज्यादा परेशान नहीं होना। आर्टिकल से सवाल आता ही आता है, हमें पता है। आप जब पीवाईक्यू को गो थ्रू करोगे ना, तो मैं अभी आपको बता रहा हूं करना क्या है, ये जब गो थ्रू करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कुछ कुछ टॉपिक फिक्स है सर, उससे आते ही आते हैं। तो हमने क्या किया है, वही तो आपको एनालाइज करके पूरे टॉपिक्स दे दिए क्या क्या है। तो आप फिर पॉलिटी पढ़ लेना। पॉलिटी में भी क्या करना है सर, जो छोटे से छोटा पढ़ा दे, कम से कम पढ़ा दे, ऐसा वीडियो देख लेना है आपको। वीडियो देख लिया आपने, वीडियो देखने के बाद और आराम से आप अपने नोट्स बना लो, ठीक है, कि क्या प्रेसिडेंट के बारे में एक एक पेज में आ जाएगा सर, दो दो पेज हार्डली, बस बना लो, खत्म करो, एक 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 दिन का टारगेट लेके ले, ले लो और होता जाएगा। समझ में आती है बात। टोटल कितने टॉपिक्स हैं देख लो एक बार, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, ठीक है, ये हो गया फोर्टी टू, ये हो गया फोर्टी टू, ठीक है। ऐसे ही सिमिलरली मान के चलो, मान के चलो कि आपके ज्यादा से ज्यादा सौ टॉपिक हैं, दिन कितने हैं सर आपके पास, मैंने 4.5 मंथ्स लिखा है सिर्फ अपना कंटेंट तैयार करने के लिए। कर लोगे ना, कर लोगे, कैसे करना है मैंने बता दिया, अपने सुटेबिलिटी के अकॉर्डिंग टॉपिक सिलेक्ट कर लीजिएगा, उसके बाद नोट्स बनाना चालू करना, जो अच्छा लगे पहले कर लो, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा कंटेंट कवर कर लेना है। अब बात आती है ये बला, ये बहुत खराब चीज है यार, मेरे को तो सबसे गंदी लगती है। क्यों सर, आज तक मुझे नहीं समझ में आया कि जो जो इससे पढ़ के जाता है वो आता भी है कि नहीं आता, मुझे नहीं समझ में आता करंट अफेयर। तो आपको क्या करना है मैं बताता हूं। आज से छह महीना है, 2023 में ऑब्जर्व किया गया कि एक से डेढ़ साल तक के पीछे का करंट अफेयर पूछ लेते हैं। तो आपको क्या करना है मैं बताता हूं। आपको सिर्फ और सिर्फ वीडियो देखने हैं, यूट्यूब पे बहुत वीडियो पढ़े हैं सर, बहुत वीडियो, छह मंथ का करंट अफेयर, एक साल का करंट अफेयर। आपको क्या करना है, एक जनवरी 2023 से 2000 जब तक आप पेपर दोगे तब तक का करंट अफेयर आपको देख लेना है। अभी आपके पास जैसे ये दिसंबर खत्म होगा तो आपको आपके पास क्या आ जाएगा, एक वीडियो आ जाएगा कि एक साल का करंट अफेयर है, तो छह महीने का करंट अफेयर आ चुका होगा, छह छह महीने का करंट अफेयर की दो पेपर वो होंगे आपके पास। आप वो वीडियो कम से कम नहीं तो इस ड्यूरेशन में चार से पांच बार देख लीजिए, देख लिया।
उसके बाद आप क्या करिए, कुछ होता है ना स्टैटिक जीके के जो पोर्शन है रिलेट करिए करंट अफेयर में कौन सा, जैसे Nobel peace prize, sorry Nobel prizes, ये सब पूछा जाता है, जैसे टेनिस को टेनिस ग्रैंड स्लैम ये सब पूछा जाता है, स्पोर्ट्स की चीजें पूछी जाती है, तो रिलेट करिए और उसको लिख लीजिए, बस उतना लिखना है। जो जो टॉपिक इसमें है और इसमें आ सकते हैं वो आपको लिख लेना, जैसे स्पोर्ट्स तो लिख ही लेना और जो प्राइजेस मिल रही है वो लिख लेना। बात समझ में आई? तो बस करंट अफेयर के लिए क्या करना है, कुछ नहीं, मैं नहीं बोल रहा कि कोई मैगजीन और ये दुनिया भर का कुछ नहीं करना सर, इतना टाइम नहीं है। आप बस एक या दो जगह के वीडियो पकड़ो, उन वीडियोस को देख लो आप, समझ में आती है बात? ठीक है। अच्छा, अब ये जो मैंने पोर्शन बताया जीके और जीएस का, इसके लिए एक बुक मैं आपके लिए सजेस्ट करूंगा। क्या सर, आप एक काम करिए, मतलब एक या दो बुक बता दे रहा हूं मैं, लूसेंट और अरिहंत, कोई एक, कोई एक, मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा, मतलब भाई पिटोगे अगर दो दो बुक पढ़ोगे, नहीं पढ़ना, एक किताब दस बार पढ़नी है, ना कि दस किताबें एक एक बार, नहीं। कोई एक किताब ले लो, कोई एक किताब ले लो, बहुत पतली सी आती है सर, बहुत पतली सी, ज्यादा से ज्यादा उसमें तीन साढ़े तीन सौ पेज होंगे। आपके लिए दो पेज पर डे पढ़ना है, डेढ़ सौ दिन में तो कंप्लीट कर लोगे, हाँ कर लोगे। आज से टारगेट बना लो कि ऐसा नहीं कि वो वीडियो अलग देखना ये अलग करना, नहीं नहीं नहीं, या तो वीडियो से पढ़ लो अपना लिख लो, ठीक है, या फिर जो ये टॉपिक्स हैं, इसलिए तो स्क्रीनशॉट दिया है कि इन टॉपिक्स को देखो और इस किताब से और इस किताब से उस टॉपिक में पढ़ लो, ठीक है, बात समझ में आई? तो ये आपका जीके जीएस क्लियर हो गया। यहां से इस पोर्शन से अगर, इस पोर्शन से अगर आप मैक्सिमम 20 से 30 नंबर भी ले आते हो सर, आपने बहुत बड़ा मेरा काम कर दिया। मैं मतलब आपको रैंकर्स में गिना दूंगा, 100% रैंकर्स में गिन जाओगे अगर 20 से 30 नंबर आप ले आए, ठीक है। मैं लास्ट में कैसे अटेम्प्ट करना है ये भी बताऊंगा आपके लिए, कैसे अटेम्प्ट करना है ये भी बताऊंगा। एक घंटा पर डे ये करना था, और क्या करना है सर, और क्या करना है, जैसे इधर किया एक घंटा आपको क्या करना है, ये तीन चीजें करनी है। SSC JE, बस इसमें नहीं जाना आपको, सीजीएल में नहीं जाना, इधर नहीं, रुक जाओ, पता नहीं कैसे कैसे बच्चे तो देख रहे होंगे, रुक जाओ जरा। इधर क्या करना है आपको, SSC JE का जो पीवाईक्यू है सर, पीवाईक्यू लगाना बहुत जरूरी है, कम से कम ये, कम से कम इसका, इसका बोल रहा हूं, ये तो आपको एक बार लगाना है, एक बार लगाना है बस, आपका लेवल बढ़ाने के लिए बोल रहा हूं, क्योंकि प्रो हो जाओ आप, क्योंकि रीजनिंग में टाइम लगता है ना सर, टाइम का मुझे मेंटेनेंस आपसे कराना है, बात समझ में आई? तो प्रो बनाना है आपको, इसलिए एक बार सीजीएल का सवाल लगाना है, ठीक है, मतलब जो भी पीवाईक्यू है। SSC JE का पीवाईक्यू कम से कम तीन से चार बार लगा लेना है आपको। ये, ये मैं बता रहा हूं, इतने बार लगा लिया, खेलोगे सर, खेल जाओगे आप, मैं बता रहा हूं खेलोगे आप। उधर जाके देखो इधर, इसका भी पीवाईक्यू कम से कम दो से तीन बार तो आपको पढ़ ही लेना है। किसका? जीके जीएस का। कोई भी एक ऑथर उठा लो, कोई भी, कोई भी पब्लिकेशन ले लो, ठीक है, आपको वहां से अच्छा कंटेंट मिलेगा और उससे आप पढ़ लेना। इसमें क्या डिस्क्रिप्शन पे नहीं पढ़ना, डायरेक्ट जैसे विटामिन कई बार पूछा गया, पूछ देख लो क्या पूछा गया, वायरस के बारे में क्या पूछा गया, पॉलिटी में कौन सा आर्टिकल पूछा गया, आपको बस वो देखते जाना है। समझ में आती है बात? समझ में आई क्या करना है? ये प्रैक्टिस, ये प्रैक्टिस SSC JE का पीवाईक्यू लगाना ही लगाना है, ठीक है। आगे बढ़ू मैं, चलिए। ये 50 नंबर 45 प्लस इधर से लाओ, 20 नंबर भी इधर से ला दिए, खेल हो जाएगा। क्यों बताता हूं मैं, बताता हूं, रुको।
चलिए, ये है आपका अब टेक्निकल पोर्शन। मैंने क्या किया है, ये तो आपके सब्जेक्ट्स, ये थोड़ा सा छोटा कर दिया मैंने, क्यों? देखो इधर strength of material plus theory of structure एक साथ लिख दिया, दूसरा ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग एक लिख दिया, इसमें हाईवे रेलवे एयरपोर्ट आ गया, हाईवे रेलवे एयरपोर्ट आ गया, ओके। इधर देखो फ्लूइड मैकेनिक्स के अंदर ही क्या है सर, इधर हाइड्रोलिक मशीनरी भी छुपा है और ओसीएफ मैंने इसमें ऐड करके ऐसे ग्यारह टॉपिक बता दिए। टोटल अठारह, सत्रह अठारह टॉपिक है अपने इंजीनियरिंग, Civil Engineering में जो हमें पढ़ने हैं, ठीक है, ओके। इसको मैंने क्रिस्प करके दे दिया आपको। ये मैंने क्या किया, एक एनालिसिस किया, ये सब्जेक्ट वाइज, जिसमें मैं भरोसा नहीं करता, बस आप मतलब आपका जो अच्छा लगता है ना, दिल में अच्छा लगता है कि क्या भाई आपके पास छह महीने का समय है, एक भी सब्जेक्ट ना छोटा है ना बड़ा है, एक भी सब्जेक्ट का ना वेटेज कम है ना ज्यादा है, आपके लिए डेमोक्रेटिक अंदाज में पढ़ाई करनी है, लोकतंत्र तांत्रिक अंदाज में पढ़ाई करनी है, मतलब कि हर सब्जेक्ट को अच्छे से पढ़ना है। तैयारी सर एक बार होती है, एक बार समय मिला है, छह महीने का समय आपके पास है। आप अगर, मैं बता रहा हूं, अगर आप बिल्कुल जो बताते जा रहा हूं ना उस स्ट्रेटेजी से करोगे तो आपका सिलेबस भी टाइम पे कंप्लीट होगा और सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। बस दिक्कत ये आएगी जो छह महीने का समय रहेगा ना, आप उसमें कितना परसिवरेंस शो कर पा रहे हो, कितनी कंटिन्यूटी शो कर पा रहे हो, समझ में आती है बात। चलिए ये देखिए, ये तो आपके सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। अब मैं आपको ये बताऊंगा, ये आप देख लेना, ये देख लेना कौन सा सब्जेक्ट कब आया है, ये सब पता कब काम आता है, जब आपको एक महीना बचा है उसका, तो ये काम आता है कि अरे सर्वेइंग तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि चौदह चौदह क्वेश्चन आ गए, फोर्टीन मार्क्स का आया, इसलिए भैया हमें इसको पहले पढ़ लेना। नहीं, अभी हमें सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, कैसे पढ़ने हैं ये बताऊंगा। देखो मैंने क्या किया कि मैंने आपको अब ये तो मैंने आपको रीजनिंग बता दी, जीके जीएस बता दिया, अब मैंने आपके लिए Civil Engineering के बारे में मेनली मैं आज बात करूंगा कि जो सारे सब्जेक्ट्स हैं उसको कैसे कवर करना है सर और कहां से कवर करना है ये भी बताऊंगा। देखो जो बच्चे पहली बार शुरू कर रहे हैं, पहली बार श्री गणेश करने जा रहे हैं अपनी स्टडीज का, तो देखिए उनको क्या करना है। दूसरा, और जो जो आधे आधा कचरा आधा कंटेंट उनके माइंड में ऐसे बच्चे भी हैं, तो आपको भी अपना कंटेंट पक्का करना है। चार से साढ़े चार महीने के टाइम में आप किस चीज को समय दोगे सर? आप समय दोगे सिर्फ और सिर्फ अपनी कंटेंट को स्ट्रॉन्ग करने। होता ना, पहले तपस्या करो या फिर अपन करते हैं ना, पहले कोई फाइट हो तो जिम जाते हैं सर, ठीक है, एक्सरसाइज करते हैं या तपस्या करते हैं अपन, ठीक है। पहले आपका भी तपस्या का समय है, आपको क्या करना है सर, आपको अभी मेहनत करनी है शांति से, आप कन्फाइन हो जाइए और अपना सब्जेक्ट पक्का करिए। इस चक्कर में नहीं लगना कि हमें कौन सा मॉक देना, कौन सा टेस्ट, अभी कुछ नहीं, अभी बिल्कुल जीरो से पढ़ना है। और जो प्रो हो चुके हैं सर वो भी आपके पास तो कंटेंट होगा, आपको भी एक एक चीज रिवाइज कर लेनी है, मतलब एक एक पेज पर आपका रिमार्क होना चाहिए। जब आप आंख बंद करो और बता दो कि इस कॉपी के इस इस तरफ लिखिए ये चीज, लेफ्ट साइड की राइट साइड, ये आप बता दो, ऐसी पढ़ाई कर जानी है हमें, ठीक है। चलिए क्वांटिटी सर्वेइंग कॉस्टिंग, ये सात ऑन एन एवरेज सेवन मार्क्स का ये आता है और इसको कवर करने में कम से कम आपको ट्वेंटी डेज, डेज में टाइम बताऊंगा मैं, मिनिमम मिनिमम या मैक्सिमम में छोड़ो, बीस दिन कम से कम आपको लग जाएगा। समझ में आता है? मैं मतलब ये क्या चल रहा हूं आपको एक मतलब ऐसे कि इतना ज्यादा भी लग सकता है सर, ज्यादा भी लग सकता है, मैं कोई गारंटी नहीं दे रहा, लेकिन 20 दिन तो आपको लगेगा ही लगेगा। और मैं क्या एक्सट्रीम केस लेके चल रहा हूं आपके साथ, 20 दिन तो आपको लगेगा। Building material plus concrete technology 13 marks average आता है, ये इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट भी है और थोड़ा बड़ा भी है सर। इसको कवर करने में आपको 25 डेज लग जाएंगे, 25 दिन बस। इसमें क्या है सर, ये क्या है, अगर आपके पास नोट्स भी अवेलेबल होंगे ना तो आप पढ़ जाओगे। इस, इसमें अच्छे नोट्स आपके पास होंगे, आप पढ़ जाओ। कहीं से पढ़ो सर, मुझे कोई मतलब नहीं, लेकिन पढ़ना है आपको, पढ़ना है आपको। लास्ट में मैं जरूर बताऊंगा कि मैं क्या करा रहा हूं, लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी अगर कंटेंट है तो आपको आज से ही पढ़ाई चालू कर देनी, ठीक है। फ्लूइड मैकेनिक्स, इसमें क्या हाइड्रोलिक मशीन में एचएम लिख दे रहा हूं, हाइड्रोलिक मशीन भी इंक्लूड है, ओके, प्लस ओसीएफ, ये क्या लिखा हुआ है, ओपन चैनल फ्लो ओसीएफ, इसको मिला के जब आप पढ़ोगे तो सर इसमें आपको कम से कम 30 दिन तो लग ही जाएंगे, बड़ा सब्जेक्ट है, ठीक है, okay. Sir reinforced cement concrete RCC, sir वैसे तो बहुत बड़ा है, क्यों, मेंस के हिसाब से सोचेंगे तो बड़ा बड़ा है, क्योंकि उसमें आपके लिए क्या डेरिवेशन भी करने हैं, आपको पूरी डिजाइनिंग करनी है, हर चीज करनी है। लेकिन जब प्री के हिसाब से या फिर ऑब्जेक्टिव के हिसाब से पढ़ेंगे तो सर कोडल प्रोविजंस की जो चीज होती है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट आ जाती है। तो यहां आपको स्मार्ट स्टडी करनी है। आपके जो नोट्स होंगे जो आपने कहीं पढ़ी पढ़ाई की होगी, उधर से आपको क्या लेना है, सिर्फ और सिर्फ डिजाइनिंग के सवाल छोड़ देने हैं सर, डिजाइनिंग में यूज होने वाले कोडल प्रोविजंस याद रखने हैं, क्योंकि ना आपको अब मेंस में डिजाइनिंग करनी, प्री में तो पहले ही नहीं करनी थी, ठीक है। तो ये ये जब पढ़ोगे आप तो करीब करीब 20 दिन में ये हो जाएगा, ठीक है सर, ये 20 डेज में हो गया। अब आता है surveying. Surveying 14 marks important subject है, इसको भी आप 20 डेज में कर लोगे। अब देखो सर्वेइंग जब आप करोगे तो जैसे इंक्लूडेड एंगल्स के क्वेश्चन आते हैं, इंटरनल एंगल निकालने के लिए आता है, या true bearing, fore bearing, height of instrument method, ये सब जो सवाल आते थे बहुत फेमस क्वेश्चन थे SSC JE मेंस के, जब पेपर डिस्क्रिप्टिव हुआ करता था, बड़े बड़े सवाल आ रखे। अब ये सब पढ़ना नहीं सर हमें, हमें सिर्फ थ्योरी पे ध्यान देना है सर्वेइंग में, एक एक पॉइंट ही। अब पेपर कौन करा रहा है सर, टीसीएस करा रहा है, टीसीएस थ्योरी से ही तो खेल रहा है, आपको स्टेटमेंट वाइज में तो फंसा रहा है, असर्शन रीजनिंग में नहीं तो फंसा रहा है, तो आपको बारीकी से थ्योरी पढ़नी है। तो इसलिए मैं उन बच्चों से भी कह रहा हूं, वो स्टूडेंट्स जो प्रो हो चुके हैं, कि जो कुछ मार्क्स से रह गए और पांच छह अटेम्प्ट, चार अटेम्प्ट दे दिए, लेकिन अभी भी लगे हुए हैं, उनके जज्बे को सलाम है, आप लगे रहिए, आपका सिलेक्शन जरूर होगा, इसी बार होगा। तो आप जब ये करोगे तो अच्छे से थ्योरी पढ़िए, आपके पास नोट्स है तो और अंडरलाइन करके पढ़िए, अपने थोड़े थोड़े शॉर्ट नोट्स बनाते जाइए जो कि बाद में काम आए, ठीक है। ऐसे इरिगेशन हाइड्रोलॉजी, आपको ये दो सब्जेक्ट एक साथ लिख दिए, पच्चीस दिन में हो जाएंगे आपके। स्टील डिजाइन, स्टील डिजाइन में भी डिजाइनिंग पे जोर नहीं देना सर, स्टील डिजाइन में हमें फॉर्मूला पे जोर देना है कि फॉर्मूला पुटिंग क्वेश्चन आ जाए वो बना लूं, और same to same codal provision कौन सा, IS code 800 आपको जो दिया है वो आपको करना है, तो ये भी आपका 20 डेज में हो जाएगा। ओके, सॉइल मैकेनिक्स सबसे वास्ट सब्जेक्ट है ये आपका, सॉइल मैकेनिक्स। वास्ट कैसे, वास्ट तो बाकी स्टील भी था, लेकिन इसमें क्या कट ऑफ हो गया सर, अब डिजाइनिंग तो कट ऑफ होती जा रही है। हाँ डिजाइनिंग कट ऑफ होती जा रही है, क्यों? क्योंकि सर अब आएगा नहीं ना, क्यों? क्योंकि मेंस अब डिस्क्रिप्टिव नहीं है सर, डिस्क्रिप्टिव। और ये जो तैयारी मैं करा रहा हूं ना, ये मेंस की अलग नहीं होगी, क्यों? एक बात बताइए, प्री और मेंस में मैंने बताया कितना डिफरेंस रहता है, वन मंथ, एक महीने में कोई टेक्निकल पूरा करा सकता है क्या, या आप पढ़ सकते हो? कोई नहीं करा सकता सर, मैं झूठा वादा भी नहीं करता आपसे। तो आज से ही आपकी मेंस की तैयारी चालू हो रही है, प्री और मेंस साथ में जाएगा आपका, ठीक है।
तो सॉइल मैकेनिक्स कितना सर, इसमें 35 डेज आपको लग जाएंगे, क्योंकि थ्योरी ही इतनी ज्यादा है इसमें। न्यूमेरिकल भी जो आता है इससे बनने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, क्यों? क्योंकि फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आने हैं, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड न्यूमेरिकल बन जाते हैं, तो ये 35 दिन ले लेगा आपको। समझ में आती है बात? चलिए ठीक है। एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग आठ आठ मार्क्स का ऑन एन एवरेज है और ये बहुत बड़ा है। एक क्या है, raw water engineering, waste water engineering, air pollution, noise pollution, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। तो आप देख लीजिए, और जब आप इतना ये पढ़ लोगे तो जीएस में भी थोड़ा बहुत एनवायरमेंट इसका पूछ लेता है, तो आपको बहुत चीजें एयर पोल्यूशन पढ़ोगे तो कवर हो जाएगी। तीस दिन इसमें लगभग लग जाएगा। थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर, सर इसमें बड़ी बड़ी एमडीएम की क्वेश्चन सॉल्व करना या फिर स्लोप डिफ्लेक्शन का ये सब नहीं आता सर, फॉर्मूला बेस्ड या फिर इसकी थ्योरी आपको क्रिस्प तरीके से पढ़ लेनी है, ठीक है। चलो जब आप ये पढ़ोगे तो आपको ये करीब करीब बीस दिन में, बीस दिन में आपको इसको खत्म कर देना है, ठीक है। Okay sir, static determination, indeterminacy की जो छोटे छोटे सवाल आते हैं वही आपको ऐसे करके चलना है, ठीक है। बाकी जो पढ़, जो आपको पढ़ना है ना वो मतलब पढ़ना तो थ्योरी थॉरली पूरा है, लेकिन सर जो बड़ी चीजें हैं उसको छोड़ दे जाना है। क्यों? क्योंकि हम स्मार्ट स्टडी करना है। Civil Engineering के सब्जेक्ट्स अच्छे से कंप्लीट करने में आपको सात से आठ महीने लग जाते हैं, लेकिन हमें साढ़े चार महीने का एक टाइम है, उसमें हमें अच्छे से पढ़ जाना है और हो जाएगा सर। ये कोई कम समय नहीं है। क्यों? क्योंकि सर आपको डेरिवेशंस नहीं करने, आपको कोई बहुत ज्यादा मतलब इधर रॉकेट साइंस नहीं है। क्यों? क्योंकि छोटा छोटा ही पढ़ना है, क्योंकि वन मार्क क्वेश्चन आएगा, उसका भी रीजन बताऊंगा। वन मार्क क्वेश्चन है, तीन मार्क क्वेश्चन में कैसे डिफरेंस, मतलब मेन मेंस में कैसे डिफरेंस हो जाएगा अभी बताऊंगा। ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग आपको पच्चीस दिन में, मतलब इसमें क्या क्या आ जाएगा सर, इसमें सर हाईवे आ गया आपका, रेलवे आ गया और इसका एयरपोर्ट भी आ गया, हाईवे रेलवे एयरपोर्ट आ गया, ओके ये हो गया सर। तो ये मैंने आपको सिलेबस पूरा लिखा दिया है, लास्ट लास्ट वीडियो में आप देखना आपको मिल गया है, मिल जाएगा पूरा और अच्छे सिलेबस, ये भी देख लो। चलो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, अब सोम में सर जो थ्योरेटिकल या फॉर्मूला पुटिंग चीजें हैं वही पूछी जाएंगी आपसे। डबल इंटीग्रेशन के डेरिवेशन तो कहीं यूज ही नहीं होना है, उसके पार्ट बाय पार्ट जो चीजें होती है वो पूछी जाएंगी। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल आपको पंद्रह दिन में कंप्लीट कर लेना है और हो जाएगा सर, हो जाएगा, मैं बता रहा हूं हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये देखिए, ये आपके सब्जेक्ट्स का एनालिसिस हुआ। अब देखना, अब मैं आता हूं आपकी कौन सी स्लाइड पर सर, मैं आता हूं आपकी जो खाली वाली मैंने स्लाइड आपको ऐड करी थी, एक मिनट रुकिए, लो आ गया। अब देखो इधर जगह बचती है क्या, लो जगह तो नहीं बच रही है, मैं इधर एक स्लाइड और ऐड कर रहा हूं। क्या देखिए अब आता है क्या, Civil Engineering, ठीक है ठीक है, बने रहिए। मेन मेन चीज थी हमारी ये, क्यों देखिए प्री जब आप दोगे, प्री आपने दिया तो सर इसमें सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स का ये Weightage था Civil Engineering का, ओके। दूसरा दूसरा आपने क्या किया सर, दूसरा मैंने जब मेंस का एग्जाम दिया या पेपर टू की बात की तो इसमें क्या थे सर, सौ क्वेश्चन 300 मार्क्स और टाइम इसमें है सर टू आवर। और अगर ये मान लें कि 50 क्वेश्चन रीजनिंग, 50 क्वेश्चन आपका जीएस जीके, तो वो 100 100 मतलब क्या कहते हैं 100 मार्क्स का हो गया, वो 100 मार्क्स का मान लो एक घंटे का, क्योंकि जो प्री है सर ये प्री होता है टू आवर का, ठीक है, और मेंस भी होगा आपका टू आवर का। ये कैसा टू आवर है, एक मिनट को, ये भी मेंस भी आपका होगा टू आवर का, ओके। अब प्री में सौ सौ मार्क्स का क्या हो गया आपका, टेक्निकल हो गया, तो इसको मान के चले हमें एक घंटे में करना है, ऐसे ही बताते हैं कि एक घंटे में तो हमें करना रहता है, एक ऑन एन एवरेज बता दिया, बाकी का सौ मार्क्स का एक घंटे में कर लो। अब एक बात बताइए, सौ क्वेश्चन आपको एक घंटे में करने हैं, साठ मिनट में, मतलब एक मिनट से भी कम समय में सौ क्वेश्चन करने हैं। आप बताइए कुछ ऐसा पूछ लेगा क्या आपसे कि आप, और अगर पूछ भी रहा है कि बड़े बड़े न्यूमेरिकल, तो आपको छोड़ के आना है, नहीं तो वो वहीं डुबा ले जाएंगे। आपका पेपर सिंपल कर दिया और न्यूमेरिकल्स ने, मतलब डूब गए आप। तो आपको ऐसी स्मार्ट स्टडी अभी से करनी है। क्यों? क्योंकि आपको थ्योरी पे इतना ज्यादा ध्यान देना है कि पकड़ होनी चाहिए हर कॉन्सेप्ट पर, छोटी छोटी जो ओवर ओवर ऊपर ऊपर जो चीजें लिखी रहती हैं वो आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। आप गो थ्रू एक एक चीज से करें, छोटी सी चीज छोटी ना छूटे ना आपसे। क्यों? सौ क्वेश्चन जब आप एक घंटे में करोगे तो आपको क्वेश्चन देखना है, टिक लगाना है। अगर आपने कभी पेपर नहीं दिया तो आप, मैं बता रहा हूं आपको, या कोई मॉक लगा के देख लेना, या प्रीवियस ईयर का कोई भी देख लेना आप पेपर लगा के, कि जैसे ही आप देख रहे हो, बैठे हो स्क्रीन पर, क्वेश्चन आया टिक लगाओ, क्वेश्चन आया टिक लगाओ, आपके पास सोचने का भी समय नहीं रहेगा उधर, ठीक है। तो इसलिए आपको अपनी पढ़ाई बहुत स्मार्ट तरीके से करनी है। इधर आपको थीसिस का पेपर नहीं लिखना, आपके लिए क्या करना है, बस कंटेंट पूरा कवर कर लेना है। समझ में आई बात, ठीक है। अब जब हम इस चीज की बात करेंगे, तीन सौ मार्क, सौ क्वेश्चन, तीन नंबर का एक सवाल। इस बार जो 2023 में मेंस का पेपर हुआ, उसका जो वेटेज, सॉरी, उसका जो लेवल था वो मतलब एक्सपेक्टेशन से कुछ ज्यादा ही कम आ गया। क्यों सर? इसमें नई चीजें ऐड हुई थी। SSC JE मेंस डिस्क्रिप्टिव से पहली बार कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट बना था। तो क्या सर, जब ये पहली बार कोई चीज होती है तो आप ध्यान रखिए, आप सोचिए जो सीबीएसई पैटर्न में है, नाइन्थ क्लास में 2009 या 10 में जो गए थे, पहली बार सीसीई पैटर्न आया, ओके। जब आप 2013 में जिन्होंने मतलब इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया होगा, उनके भी लिए भी जो पेपर लिखने का तरीका था यूनिवर्सिटीज का, वो चेंज हो गया, ठीक है। 2017 में जो जिसने इंजीनियरिंग सर्विसेज का इंजीनियरिंग सर्विसेज जो आईईएस का पेपर होता है दिया होगा पहली बार, तो उन्होंने देखा होगा जो जीएस का पोर्शन जो पहले हिस्ट्री इकोनॉमी पॉलिटी आया करता था, वो भी चेंज होकर क्या हो गया, जनरल इंजीनियरिंग हो गया। जनरल जो अवेयरनेस जो जनरल इंजीनियरिंग की होती है, जैसे ईडी जोड़ दिया, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स जोड़ दिया, ऐसा जीएस पोर्शन बना दिया। तो जब पहली बार इन सब का पेपर हुआ तो सर बहुत ही छोटा लेवल, मतलब बहुत कम लेवल, मतलब आप, आप बना सकते हो अगर आपने ऊपर ऊपर पढ़ाई की है। क्यों सर? पहली बार जब पेपर, जब पैटर्न चेंज होता है किसी भी चीज का, तो ये मान के चलिए पेपर बनाने वाले के लिए भी नई चीज है, देने वाले के लिए भी नई चीज है और पढ़ाने वाले के लिए भी नई चीज है, ठीक है, बात समझ में आती है। तो 2023 का लेवल कम हुआ, लेकिन 2024 का जब आप मेंस लिखोगे तो एक बार का अनुभव बनाने वाले को भी हो गया, जो फेल हुआ है उसको भी हो गया, और जो पढ़ा रहा है उसको भी हो गया। तो अब वो लेवल अप करेगा। तो आपको अपनी स्टडीज, आपको अपनी स्टडीज क्या करनी है सर, और मतलब हाई करनी है। अभी भी आपने ईएससी के सवाल लगाए होंगे 2023 मेंस के लिए अभी भी, अब भी लगाने हैं, अब भी लगाने आपको क्या करना है, देखो आपने सब्जेक्ट कंटेंट बना लिया है, शॉर्ट नोट्स बना लिए हैं, मैं मान के चल रहा हूं, और साथ ही साथ साढ़े चार महीने के टाइम में साथ ही साथ आपको क्या करना है, देखो देखो आपको क्या करना है sir, SSC JE SSC JE का जो पीवाईक्यू, कोई भी ऑथर, कोई भी बुक ले लीजिए, कोई भी पब्लिकेशन आपने ले लिया, ये आपको लगाना है कम से कम तीन बार सर। कितनी बार? तीन बार आपको लगा लेना है। सही बात है, सही बात है। जल्दी एक बार लगाओ, तीन बार लगाने का मतलब क्या, एक बार पूरे क्वेश्चन, दूसरी बार वो क्वेश्चन से जो जो क्या है आप फंस रहे हो, तीसरी बार सबसे ज्यादा ट्रिकी क्वेश्चन, ठीक है। ये लगाओगे तो आपको पेपर का पैटर्न, मतलब एसएस जो टीसीएस का हुआ बना के रखे हो ना, क्योंकि 17 से तो टीसीएस करा रही है पेपर, तो 2017 से, तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे पेपर, मतलब कैसा पेपर आ रहा है, तो आपको एक सैंपल साइज मिल गया, आपने सारे लगा लिए, लगा लिए। इसके बाद सेकंड आपको क्या करना है सर, ईएसई इंजीनियरिंग सर्विसेज के प्री के प्री एग्जाम के पीवाईक्यू आपको लगाने हैं, ठीक है। ये कितनी बार सर, कम से कम दो बार ये आपको लगाने हैं, क्लियर है, टू टाइम्स आपको ये लगाने हैं, ये मस्ट है सर, ये मतलब मस्ट है। ये दोनों चीजें आपने लगा ली, आप ये एग्जाम नहीं सर, ये एग्जाम नहीं, कोई भी एग्जाम, मतलब इंजीनियरिंग सर्विस लगा लिए तो ईएससी तक तो आप पहुंच गए, ए, एस, मतलब कोई भी स्टेट का एई का एग्जाम जो असिस्टेंट इंजीनियर का होता है वो भी आप खेल जाओगे उसके साथ। समझ में आती है बात? ये आपको मतलब कॉन्सेप्ट भी देख के चले जाएंगे, क्वेश्चन नहीं, सब कुछ इतना आपने कर लिया। अब इतना अगर आपने कर लिया तो मैं एडिशनल बता रहा हूं, जो होते हैं ना कुछ और, मतलब जैसे प्रो लोग हैं वो ये लगा चुके होंगे। आप क्या करिए, एक बार गुप्ता एंड गुप्ता के क्वेश्चन और दूसरा यूथ पब्लिकेशन, क्या यूथ पब्लिकेशन की जो बुक आती है ना, उसके क्वेश्चन से गो थ्रू हो जाइए। आप चार चीजों से आप अपना रेफरेंस, ये तो मस्ट है सर, ये ये तो छूटना नहीं चाहिए, मतलब किसी भी एक भी बच्चे का ये नहीं छूटना चाहिए, ये नहीं छूटना चाहिए। ये एडिशनल अगर कर पा रहे हो तो बहुत ही अच्छा है, फिर तो पेपर नहीं रुक रहा, मतलब कोई भी पेपर नहीं रुक रहा है, SSC JE नहीं, कोई भी आप देख के आइए, ठीक है। इतना आपको करना है। और जो सिविल इंजीनियर है भाई, उसको ये चार किताबें तो लगानी ही चाहिए। समझ में आई बात? चलिए, ये होता है आपका पूरा टेक्निकल का कि कैसे आपको, कैसे आपको क्या करना है, कैसे आपको इतने दिनों में सब्जेक्ट कंप्लीट करना है और किस चीज से प्रैक्टिस करनी है उन साढ़े चार महीने में करना है। जो 1.55 मंथ्स मैंने बताया था, जो डेढ़ महीना लास्ट का, एक से डेढ़ महीने या दो महीने आपके पास बचते हैं, उसकी स्ट्रेटेजी देने भी मैं आऊंगा, क्योंकि मैं आपसे जुड़ चुका हूं। हर 15-20 दिन में मैं आपसे जुड़ूंगा और आपको बताऊंगा कि आपकी प्रिपरेशन मतलब ट्रैक करूंगा, आपसे बात करूंगा। अभी मैं लाइव भी आऊंगा, आपसे जुड़ूंगा, आपसे पूछूंगा कि आप किस जगह पर हैं, आप डिरेल तो नहीं हो गए, सही रास्ते पर हैं कि नहीं है। समझ में आती है बात? तो आपको बस कंटिन्यूटी मेंटेन रखना, मक्कारी मत करिएगा अपने काम के साथ, क्योंकि ये छह महीने का टाइम है, दूसरा एग्जाम आपके सिर पे आ गया, एक बार तो आप अभी अभी फेल हुए हो, फिर से आपके पास अपॉर्चुनिटी है, उसको मत वेस्ट करिएगा। आप जाइए और करेक्ट करिए अपनी मिस्टेक्स को और इसी बार नौकरी लो। यार आपको कोई भी कुछ भी बुलाता रहता, चिंटू मिंटू पप्पू बुलाएगा ना आप, जेई जेई साहब बुल, बुलवाना है ना किसी को, हाँ सर, इसलिए आप अब मेहनत करिए, आप सीरियस होइए अपने लिए। समझ में आती है बात? चलिए, देखिए अब ये तो हो गया कि ये करना है, यहाँ इतना करना है, क्या करना है, कैसे करना है। अब कहां से करना है उसके लिए मैं बता रहा हूं। पहले देखिए ये कलर चेंज करता हूं एक मिनट। SSC je 2024 के लिए बैच वन लॉन्च है हमारे AEC plus app पर। AEC plus application है हमारी, उस पर ये ए, मतलब SSC je 2024 का बैच लॉन्च है। ओके, इसमें प्री और मेंस सारे थॉरली सब्जेक्ट किए जा रहे हैं, कराए जा रहे हैं। SSC JE के पीवाईक्यू, ईएससी के पीवाईक्यू और प्रैक्टिस सेशन आपको मिल रहा है। क्लियर है बात? यहाँ पे अब बैच ज्वाइन करने का फायदा क्या होता है मैं बता दे रहा हूं। क्या कोई भी, ये नहीं आप कोई भी बैच ज्वाइन करिए, क्या होगा कि आपको भटकना नहीं पड़ेगा सर, आपको एक जगह सब कुछ मिल जाएगा। उससे क्या होगा, आपका समय बचेगा सर। समय बचेगा क्यों? और मैंने आपको पहले ही बोला वीडियो में कि इस सेशन में पहले बोला कि कभी-कभी लाइफ में ऐसा वक्त आ जाता है कि टाइम जो रहता है वो ज्यादा प्रीसियस है मनी से, और ये आपका वही वक्त है सर। आप दो पांच चार हजार दस हजार के चक्कर में मत पड़िए, आप कई पैसे ऐसे खेल जाएंगे। अभी सही जगह इन्वेस्ट करिए, कहीं भी करिए, लेकिन इन्वेस्ट करके पढ़िए, क्योंकि एक जगह कंटेंट मिल जाएगा आपको। जो पढ़ा रहे हैं अच्छा ही पढ़ा रहे होंगे सर, मेहनत कर रहे हैं, सारे लोग अच्छे पढ़ा रहे होंगे, आप बस जुड़ जाइए और बस जुड़े रहिए। फिर दस जगह नहीं चेक करना आपको, समझ में आए ना, उनकी इंटीग्रिटी चेक करना, खुद को चेक करना, बस जुड़े रहिए और मेहनत करिए। समझ में आती है बात? चलिए देखो, बैच वन SSC JE का है, इसमें आपको सब कुछ मिलेगा, प्री मेंस के लेक्चर्स, और आपको क्या मिलेगा सर, आपको प्रैक्टिस सेशन भी मिल गए, मिल गए। अब देखो ये है ऑल एई जेई, आप ऑल ओवर इंडिया कोई भी एई जेई एग्जाम का अगर तैयारी करना चाह रहे हो तो हमारे पास विजय बैच है, इसमें इसमें आप एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए नॉन टेक्निकल, जो अभी आपको बहुत हुआ लगता होगा ना सर नॉन टेक कैसे पढ़े कैसे पढ़े, एक नॉन टेक महापैक, नॉन टेक महापैक करके एक सीरीज AEC Plus एप्लीकेशन पर हम चला रहे हैं। उसमें क्या है, आपको रीजनिंग और जीके जीएस एक जगह मिल जाएगी, बहुत ही बहुत ही मतलब लाइट फैकल्टीज हैं ये, लाइट फैकल्टीज से आपको मिल जाएगी एक जगह। आप नोट्स बना के अपनी तैयारी अभी से शुरू कर लीजिए। मैं तो बता रहा हूं आपको लाइव रिकॉर्डेड लेक्चर सारे मिल जाएंगे, वहीं प्रैक्टिस भी हो जाएगी। अगर आपको करना है तो आप जरूर करिए। उसके बाद देखिए एमपीपीएससी एई के लिए अगर कोई टारगेट कर रहा है तो यहां पर प्रहार बैच है सर। क्या कौन सा बैच है? प्रहार बैच है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आरआरबी जेई 2024 गलियारों में चर्चा तो जोर शोर से चल रही है कि ये आने वाला है, लेकिन अभी मतलब चर्चा ही चल रही है, लेकिन अगर लगता है कि इलेक्शन जैसे जैसे पास आता जाएगा ये आ, आ जाएगा, तो आपके लिए मतलब जैसे नोटिफिकेशन आएगा दो से तीन महीने से ज्यादा समय नहीं मिलना, तैयारी अभी से बना के रखनी है आपको। उसका सिलेबस भी बहुत बड़ा है, तो तेजस बैच लॉन्च किया गया है AEC Plus एप्लीकेशन पर, आप इसको भी एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ऑल जेई एग्जाम के लिए एक बैच है हमारा अभ्यास बैच और अभ्यास जेई बैच, और ऑल एई जेई एग्जाम के लिए नया 2024 में बैच लॉन्च हुआ है, यह है आपका, इसमें लाइव क्लासेस आपको मिल जाएंगे, अभ्यास एई जेई का बैच। क्लियर है बात? क्लियर है। चलिए आपने ये पूरा सेशन देखा, मैं मान के चल रहा हूं कि आपको ये सेशन क्या प्रोडक्टिव लग रहा होगा, ठीक है। आपको ये प्ले स्टोर पर हमारा ऐप मिल जाएगा, एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है कैसे, और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगी। और कुछ भी आपके लिए पूछना है या कांटेक्ट करना है तो टेलीग्राम की लिंक भी इसमें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप टेलीग्राम पर मैसेजेस कर सकते हैं। जो भी चीज़ की आपको रिक्वायरमेंट है आप उसमें आप बता सकते हैं। क्लियर है बात? चलिए, ये सेशन अगर अच्छा आपको लगा हो, आपको प्रोडक्टिव लगा हो, इसको लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हम आपके साथ अब छह महीने की जर्नी मतलब फॉलो कर रहे हैं, आपके साथ ही चलेंगे सर, आपको कहीं छोड़ेंगे नहीं, आपको साथ में मेहनत करना है, साथ में मेहनत करना है मतलब लगे रहिए, आपके पीछे हम खड़े हुए हैं, आपके लिए हम हर तरीके से सहायता करेंगे, ठीक है। चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, बाय बाय।